आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो, आइए इस प्रश्न को हल करते हैं। प्रश्न है, उस वृत्त की त्रिज्या क्या होगी जिसमें 11 सेंटीमीटर लंबा चाप केंद्र पर पाई बटा चार रेडियन का कोण अंतरित करता है। आपके लिए, आपके पास इस प्रश्न के लिए चार चार चयन है, 9 सेंटीमीटर, 14 सेंटीमीटर, 12 सेंटीमीटर या फिर 8 सेंटीमीटर। देखिए, सबसे पहली बात यहाँ पे देखिए, एक मैं आपको समझाता हूं। देखिए, ये एक वृत्त है, कोई एक चाप है, कोई एक चाप, चाप मतलब एक कुछ इसी सर्कल का एक पार्ट मान लीजिए, ये एक चाप है, ऐसे मैंने एक चाप ले ली। ये केंद्र पर, केंद्र पर ये ये केंद्र है अगर, तो केंद्र पर एक बार मैं इसको अच्छे से आपको बताऊं ड्रॉ करके। देखिए, ये केंद्र है, केंद्र से अगर, केंद्र से एक चाप ऐसे और ऐसे, ये ये चाप है, ये केंद्र पर पाई बटे चार का कोण अंतरित करती है, यानी कि जो थीटा क्वेश्चन में दिया हुआ है, जो कोण क्वेश्चन कोण दिया हुआ है वो दिया हुआ है पाई बटा चार। पाई का मतलब होता है 180, उसका बटा चार, यानी कि थीटा आपको दिया हुआ है 45 डिग्री। आपसे बोल रहा है बताइए आर क्या होगी, मान लीजिए केंद्र ओ है, बताइए आर क्या है अगर चाप की लंबाई, यदि चाप की लंबाई आपको दी हुई है 11 सेंटीमीटर। देखिए, आप सभी को एक सूत्र याद होना चाहिए जो कि बड़ा महत्वपूर्ण है, चाप की लंबाई का। चाप की लंबाई, चाप की लंबाई, तो देखिए लंबाई, चाप के लंबाई का सूत्र होता है थीटा बटे 360 गुणा में टू पाई आर, दो पाई आर. बस अगर आपको ये याद है तो आपके लिए क्वेश्चन बहुत आसान हो जाएगा। देखिए कैसे, चाप की लंबाई यहाँ पर क्वेश्चन में 11 सेंटीमीटर दी हुई है, थीटा आपको 45 डिग्री दिया हुआ है, बटा में 360 गुणा में दो पाई का मान बाईस बटे सात। अगर आप इसको हल कर लेते हैं और आर आपको ज्ञात करना है। देखिए नौ पंचे पैंतालीस और नौ चौक छत्तीस, पांच एकम पांच, पांच अट्ठे चालीस, दो एकम दो, दो चौक आठ, तो इतना बचा आपका ये। तो यहां पर आपका क्या बचा अभी आपके पास, एक तो अगर मैं इसको और काट दूं, दो दूना चार और ये ग्यारह, तो ऊपर बचा ग्यारह, नीचे बचा चौदह।
और आर इस तरफ़ भी 11 सेंटीमीटर बचा है। देखिए तो कैसे क्वेश्चन बहुत आसान हो गया है अब। मैं दोनों और अगर 14 से गुणा कर दूँ तो 11 सेंटीमीटर गुणा 14, इधर क्या बच जाएगा? 11 आर. यदि मैं दोनों और 11 से भाग कर दूँ तो इधर 11 से आप भाग कर देंगे तो इधर केवल 14 सेंटीमीटर रह जाएगा, इधर आर रह जाएगा। यानी कि जो आर, यानी कि जो आपका रेडियस, यानी कि जो आपकी त्रिज्या आई उस वृत्त की, वो आई 14 सेंटीमीटर। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा वो होगा बी, चयन दूसरा सही उत्तर होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।